नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं अंकित मिश्रा आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं एक और नए इम्पोर्टेंट वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग यूपी बोर्ड क्लास 10th एवं 12th के board exam date के बारे में बात करने वाले हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा। बहुत ही शानदार से तथ्यों के साथ बात करने वाले हैं। दोस्तों आप लोग जानते हैं कि कोरोना के केस लगातार डिक्रीज होते जा रहे हैं। एक समय जब कोरोना पीक पर पहुंच गया था तो जो देश भर में केस 3 लाख 4 लाख केस पर डे आ रहे थे, तो अब केसों की संख्या 50,000 से भी कम हो गई है। तो कोरोना बिल्कुल आपके समाप्ति के तौर पर है। तो इससे एक बात श्योर है कि अब आपकी परीक्षा 100% है, श्योर है कि होगी, प्रमोटेड वाला कोई तरीका इस बार नहीं होने वाला है। तो भाई परीक्षा कब होगी, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि लगभग सारे बोर्ड अब धीरे-धीरे अपने एग्ज़ाम डेट जारी कर रहे हैं। आपके सीबीएसई ने भी टर्म 2 के एग्ज़ाम के डेट जारी कर दिए हैं, आरबीएसई ने भी, और तमाम आपके बोर्ड ने अपने एग्ज़ाम डेट जारी कर दिए गए हैं। बिहार बोर्ड बगल में उसने अपना एग्ज़ाम आयोजित करा रहा है। तो मुख्य बात है कि यूपी बोर्ड की एग्ज़ाम डेट कब होने वाली है। यूपी बोर्ड की एग्ज़ाम डेट में थोड़ा सा आपको डिले रहेगा। इसका मुख्य कारण यह है कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा के चुनाव काफ़ी तेज़ी के साथ चल रहे हैं और जब भी इतने बड़े चुनाव कोई स्तर पर होता है तो सरकार की पूरी नज़र इस समय चुनाव पर ही रहती है और किसी पर नहीं। तो भाई आपके 10 मार्च को होगी विधानसभा चुनाव की गिनती, यहाँ से रिजल्ट आ जाएगा और आपके लगभग 15 मार्च तक आपके नए सीएम शायद शपथ भी ले लें, 15 से 20 मार्च तक, और इसके बाद ही आपके डेट शीट जारी, जारी होगी। तो मुख्य संभावना लगाई जा रही है कि लगभग आपके मार्च के लास्ट वीक में डेट शीट जारी कर दी जाएगी और आपकी परीक्षा सबसे ज़्यादा संभावना है कि एक महीने बाद यानी कि अप्रैल के लास्ट वीक में, कहाँ पर आपके अप्रैल के लास्ट वीक में यानी कि लगभग 20 से 22 अप्रैल के बीच में स्टार्ट होती दिखाई दे रही है। तो ये आपके बीच में समय हो सकता है। काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर है। तो ये तथ्य है मुख्य रूप से परीक्षा आपकी 100% श्योर होगी। भगवान का घर तो कोई नहीं देखा है, बीच में कोरोना के केस बहुत तेज़ी के साथ उछाल मार दें तो नहीं कर सकते हैं। वैसे लगभग 99.99% श्योर है कि एग्जाम होगा और लगभग आपके 20-22 अप्रैल के आसपास आपके एग्जाम डेट स्टार्ट हो सकते हैं। और अभी तक कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं आई है, इसलिए आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइए, अपनी तैयारी करते रहिए और दिन भर में ये वीडियो बार बार मत देखिए कि एग्जाम डेट कब आएगी। जब आएगी आपको खुद ही पता चल जाएगा। और हमारे साथ आप जुड़े रहेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करे रहेंगे तो सबसे पहले आपको ये जानकारी मिल जाएगी कि कब आपके डेट शीट जारी हो हुई है। ठीक है, चलिए फिर आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। मैं हूं अंकित मिश्रा और आप देख रहे हैं अभिनव इंक। बहुत बहुत धन्यवाद।